सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन दबा दबाना ना भूलें ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आप तक पहुँचे।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साइंस सेकंड दसवीं जमात और bridge course का साइंस सेकंड का पहला टेस्ट। तो इसमें एक से पाँच जो अमली खाका दिया था उसमें से ही सवालात आए हैं और ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पेपर है, तीस मिनट का टाइम है। तमाम सवालात हल करना लाज़मी है, जहाँ ज़रूरी वहाँ शक्ल बना कर उसे मुनासिब नाम दीजिए। बाईं तरफ नंबरात दिखाए गए हैं। सवाल नंबर एक, नीचे दिए गए सवालात के जवाब एक जुमले में लिखिए। कोई पाँच पाँच नंबर का सवाल एक एक नंबर के सवाल हैं, पाँच करने छः सवाल दिए। तवारिस के मानी क्या हैं? तवारिस के मानी आप इससे पहले जो अमली खाके दिए उनमें दे चुके हैं। जानदारों की खसूसियात एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होने को तवारिस कहते हैं। यानी जब इसको आप इसी तरह से ये लाइन में लिखिए, एक ही लाइन में लिखना है। दूसरा सवाल है, नीचे दी गई शक्ल क्रोमोसोम की कौन सी किस्म है, मुनासिब नाम दीजिए। तो यहाँ पर दो शक्लें हैं। पहली वाली शक्ल जो है वो सब मेटासेंट्रिक और दूसरी मेटासेंट्रिक। इसमें एक सवाल रह गया। दूसरा सवाल था क्रोमोसोम किस मखसूस चीज़ से बने होते हैं, तो क्रोमोसोम डीएनए से बने होते हैं। चौथा, इखराज के मानी क्या होते हैं? बेकार मुज़र मादे जिस्म से खारिज करने के अमल को इखराज कहते हैं। ये इसका जवाब लिखिए। पौधों में मौजूद कौन सा मादा इंसान के लिए मौजू है? पौधों में बहुत से मादे जो होते हैं वो इंसान के लिए मौजू होते हैं, लेकिन इसमें सवाल जो है वो इखराजी मादे का होगा क्योंकि आपने इखराज के बारे में सबक पढ़ा था, इसमें हमने जवाब देखा था। ये रबर, गोंद, राल, ये इखराजी मादे होते हैं जो हमारे लिए मौजू होते हैं। दिया गया जुमला दुरुस्त करके लिखिए। खून से नाइट्रोजनी मादे को बाहर निकालने के लिए मसनवी आलात का इस्तेमाल किया जाता है, इसे तज्ज़ियाती अमल कहते हैं। तो यहाँ तज्ज़ियाती अमल की जगह डायलिसिस अमल लिखना। बाहमी ताल्लुक़ लिखिए। चवालीस जमा एक्स टर्नर सिंड्रोम है, तो चवालीस जमा एक्स एक्स वाई ये भी हम हल कर चुके हैं, इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। बाहमी ताल्लुक़ लिखिए। तीन एक यक मखली यक मखलूती मिलाप, तो नौ तीन तीन ये दो मखलूती मिलाप। सवाल नंबर दो, नीचे दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाब लिखिए। कोई पाँच पाँच सवाल हल करने इसमें से भी। पहला दिया, नीचे दी गई क्रोमोसोम की शक्ल को मुनासिब नाम दीजिए। तो ये शक्ल भी आपको इससे पहले के अमली खाकों में दी हुई है और इसमें आपको नाम लिखने हैं। क्रोमोसोम की शक्ल है।
तो यहाँ पर आप पहला लिखेंगे क्रोमोसोम के बाजू, दूसरा पी बाजू, तीसरा मरकज़ पारा, चौथे पे आपको लिखना है क्यू बाजू, फिर पांचवा रहेगा डीएनए। इस तरह से यहाँ पर आप जो लाइन खींची है उसके सामने नाम देंगे। सवाल दो में ज़ील में मेंडल की यक मखलूत मिलाप के तजज़िए को दिखाया गया है। खाली चौकोन में मुनासिब लफ्ज़ लिखकर जदवल मुकम्मल कीजिए। तो जो पहला बॉक्स है यहाँ पर आपको कैपिटल टी और स्मॉल टी इतना ही लिखना है। दूसरा बॉक्स जो यहाँ पर दिया है बड़े बॉक्स के अंदर, तो इसमें आपको कैपिटल टी स्मॉल टी और उसके नीचे ऊंचे ऐसा लिखना है। फिर जो नीचे दो बॉक्स दिए, पहले बॉक्स में टी टी कैपिटल और स्मॉल और ऊंचे, और जो दोनों बॉक्स के बीच वाला बॉक्स दिख रहा है नीचे साइड में उसको स्मॉल लेटर में टी टी और बोने। मुख्तसर मालूमात लिखिए। डाउन सिंड्रोम या मंगोल मर्ज़ की मालूमात लिखना है। तो क्रोमोसोम के नाकिस होने की वजह से होने वाला एक मर्ज़ है। इसमें कुल सैंतालीस क्रोमोसोम नज़र आते हैं। ऐसे बच्चे कुंद जहन और उनका अरसा हयात कम होता है। ये आपको लिखना है। फिर चौथा सवाल इसमें दिया है, ज़ैल में इंसान की कुछ खसूसियात दी गई, उन्हें गालिब और मगलूब में दर्जा बंदी कीजिए। ये सवाल भी आप पहले के अमली खाकों में देख चुके हैं। तो यहाँ पर आप गालिब में मुड़ने वाली ज़बान, हाथ पर बालों का होना, स्याह और घुंघरियाले बाल और कान का आवाज़ हाश, आज़ाद हाशिया, ये लिखेंगे। और मगलूब में ना मुड़ने वाली ज़बान, हाथ पर बालों का ना होना, भूरे और सीधे बाल और कान का चिपका हुआ हाशिया, ये जवाब आप यहाँ पर लिखेंगे। नीचे दी गई शक्ल का मुशाहिदा करके आर एन ए की किस्म लिखिए। तो यहाँ दो शक्लें आर एन ए की दी हैं। पहली वाली शक्ल है एम आर एन ए, दूसरी है टी आर एन ए। इंसान के कौन कौन से अज्जा से मादे का अखराज होता है? तो इंसान के गुर्दे से तो अखराज का अहम अज़ू है ही, उसके अलावा जिल्द और फेफड़े भी अखराज में मदद देते हैं। सातवां है जीनियाती बिगाड़ की वजह लिखिए, उसकी क्या अलामतें हैं? तो इसका जवाब है जीनियाती बिगाड़ क्रोमोसोम की तादाद में ज़्यादती या कमी, क्रोमोसोम के किसी एक हिस्से का गायब हो जाना या उसके मकाम पे तब्दीली जैसे हालात शामिल होते हैं। इसकी वजह से पैदा होने वाले बच्चे में जिस्मानी या दिमागी नुकायस पैदा होते हैं और ये इसकी अलामतें होती हैं। इस तरह से आपका पहला साइंस टू का पहला टेस्ट यहीं पर ख़त्म होता है। लिखिए जवाब। अल्लाह हाफिज़।